A very warm welcome to all the aspirant of library and information science. सभी विद्यार्थियों का स्वागत है जो भी Library Science से B L I S, C L I S, M L I S कर रहे हैं, कर चुके हैं, या आप में से कई सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। तो स्टूडेंट, आप सभी से रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें और अपने दोस्तों में भी शेयर कर दें ताकि उन तक भी जो लेक्चर का नोटिफिकेशन है वो पहुँच सके। तो आज का जो, जो हमारा वीडियो है इसमें हम बताने वाले हैं DRDO से ये फॉर्म निकला हुआ है, that is Defence Research Development Organisation, जिसका हेडक्वार्टर आपको Delhi में मिलेगा। और यहाँ पे ये वैकेंसी निकली हुई है। एक्चुअली ये वैकेंसी में यहाँ पे Diploma एंड TRADE APPRENTICESHIP जो है वो है यहाँ पे। तो अप्रेंटिसशिप में आप यहाँ पे मतलब लाइब्रेरियन की भी निकली हुई है, बहुत सारे और भी निकले हुए हैं, आप जिसमें चाहे उसमें कर सकते हैं। बट क्योंकि ज़्यादातर फोकस हमारा Library पे होता है तो मैं Library के बारे में सारी बातें आपको बताऊंगा। तो यहाँ पे देखिए, इन्होंने अपना वेबसाइट भी दिया हुआ है, अगर कोई भी आपको दिक्कत हो तो आप यहाँ पे विजिट कर सकते हैं। यहाँ पे W W W dot D R D O dot government dot in. ये जो वैकेंसी निकली हुई है यहाँ पे देखिए, ये बिला यहाँ पे देखिए ये उड़ीसा से निकली हुई है, Ministry of Defence, Government of India, Chandipur, Odisha, Balasore Odisha से यहाँ पे निकला हुआ है। तो यहाँ पे देखिए, ये पूरी बात आप यहाँ पे पढ़ लेना है। मतलब TRADE APPRENTICESHIP यहाँ पे निकली हुई है। तो यहाँ पे कैसे आपको अप्लाई करना है, क्या है, देखिए यहाँ पे all correspondence including the offer letter shall be done through email only. यहाँ पे आपका जो इंटरव्यू भी होगा वो भी थ्रू ईमेल ही होगा। सारी चीज़ आपका अपॉइंटमेंट से लेकर हर चीज़ यहाँ पे ईमेल के द्वारा होगा। तो कैंडिडेट्स के लिए यहाँ पे एक नंबर लिखा हुआ है और ईमेल आईडी भी लिखा हुआ है। अगर आपका कोई भी क्वेरीज हो तो आप यहाँ पे कांटेक्ट कर सकते हैं। अब यहाँ पे देखते हैं अप्रेंटिसशिप ट्रेड कैटेगरी है यहाँ पे। दूसरे में यहाँ पे essential qualification, total vacancy and आपको कितना यहाँ पे मतलब अगर आपका यहाँ पे सिलेक्शन हो जाता है तो आपको कितना यहाँ पे आपको पैसे दिए जाएंगे। क्योंकि यहाँ पे आपको एक्सपीरियंस दिया जा रहा है, पूरे अच्छे से आपको समझाया जाएगा हर चीज़ को। यहाँ पे एक सिलेबस वाइज आपको समझाया जाएगा, पढ़ाया जाएगा, सिखाया जाएगा और साथ में आपको पैसे भी मिल रहे हैं। तो बहुत अच्छा यहाँ पे अपॉर्चुनिटीज़ है अगर आप यहाँ पे कर लेते हैं अपना, मतलब यहाँ पे आप इसके लिए क्वालिफाई हो जाते हैं। तो तो देखिए यहाँ पे वेरियस पोस्ट निकले हुए हैं, कंप्यूटर के भी काफ़ी सारे निकले हुए हैं, computer science and engineering, normal computer science भी हो गया, communication and computer engineering. तो ये सब तो कंप्यूटर का है, आप यहाँ पे देख लें। और कौन से स्टूडेंट अप्लाई कर सकते हैं, B B E B tech वाले स्टूडेंट यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं।
GRADUATE अप्रेंटिसशिप यहाँ पे अब यहाँ पे आते हैं B B E B tech वाले यहाँ दूसरे वाले में भी अप्लाई कर सकते हैं। इसमें ग्यारह वैकेंसी है और ऊपर में भी ग्यारह वैकेंसी है। उसके अंदर ही आप यहाँ पे देखें, यहाँ पे देखें ये जहाँ पे इलेक्ट इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग, मैकेनिकल इंजीनियरिंग, यहाँ पे सिविल इंजीनियरिंग, एरोस्पेस इंजीनियरिंग और उसके बाद यहाँ पे है Library Science. तो Library Science की यहाँ पे जो वैकेंसी है वह यहाँ पे दो है और यहाँ पे सिंपली यहाँ पे बी लीव मांगा गया है, that is B L S अगर आपने कर रखा है, bachelor of library and information science, तो आप इसके लिए एलिजिबल है। बहुत ही अच्छा यहाँ पे अपॉर्चुनिटीज़ हैं, इतना अच्छा संस्थान है। अगर आपका यहाँ पे सिलेक्शन हो जाता है तो यकीन माने आपको यहाँ पे काफ़ी अच्छा आगे चल के आपका जो फ्यूचर है वो बहुत अच्छे से सिक्योर हो जाएगा। क्योंकि अगर आपने यहाँ से DIPLOMA कर रखा है, कहीं पे भी आप जाएंगे तो आपको मतलब इंटरव्यू के बेसिस पे भी कितना जगह पे आपको ले लिया जाएगा। तो यही है कि आप अगर यहाँ पे इनरोल अपना करवा पाते हैं तो है, यहाँ पे डिपेंड करता है। बाकी आप यहाँ पे और भी चीज़ें हैं आप देख सकते हैं। हाँ, यहाँ पे आपको जो पैसे जो मिलेंगे वो नौ हज़ार मिलेंगे। यहाँ पे देखिए रुपीस नाइन थाउजेंड, तो ये है। उसके अलावा बाकी जो है वो आप लोग पढ़ लेना, क्योंकि यहाँ पे Library Science की एक था तो ये मैंने बता दिया। और, और बाकी कुछ डिटेल्स आपको बता देता हूँ जो कि आपको यहाँ पे पता होनी चाहिए। तो यहाँ पे देखिए term and condition for apprenticeship training, इसके लिए तो इसमें कुछ खास है नहीं, इन्होंने अपना जो भी वेबसाइट वगैरह दे रखा है इस पर आप विज़िट करना चाहें तो कर सकते हैं। और बाकी यहाँ पे एक यहाँ पे फोर जो फोर एंड फाइव जो है उस पर थोड़ा आपको ध्यान देने की बात है। फोर पे क्या है, candidates with post graduate qualification are not eligible to apply. जिन्होंने पोस्ट Graduation क्वालिफिकेशन कर रखा है वो इसके लिए एलिजिबल नहीं है अप्लाई करने के लिए। फिफ्थ में ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, those candidates who have complete completed the qualifying examination as regular candidates are only eligible to apply. वही कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं जिन्होंने रेगुलर से बिलीव का या फिर जो भी मतलब है इसमें इन्होंने वैकेंसी दे रखी है वो वही इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो ये दो यहाँ पे आपके मतलब का था जो कि आपको पता होना चाहिए। आ, उसके बाद यहाँ पे लास्ट में चलते हैं इसमें आ, और क्या है इसमें, हाँ, online application process will be start on R A C website. इन्होंने अपना वेबसाइट दे रखा है, वहाँ से स्टार्ट होगा, फर्स्ट नवंबर से स्टार्ट होगा और पंद्रह नवंबर तक ये चलेगा। तो अभी आपके पास काफ़ी टाइम है, आप अपना डॉक्यूमेंट वगैरह अगर कुछ मतलब डॉक्यूमेंट कम पड़ता है तो बनवा भी सकते हैं।
और एक तो ये था, उसके अलावा यहाँ पे कुछ खास है नहीं, आप चाहें तो हाँ सिलेक्शन क्राइटेरिया जो है इसमें क्या रहेगा, selection will be made on the basis of percentage of marks secured by candidates as essential qualification level. तो जो भी इन्होंने एसेंशियल क्वालिफिकेशन लेवल का जो इन्होंने रखा है उसमें अगर आपके जितने भी मार्क्स आते हैं उसके बेसिस पे, और दूसरा personal interview through video conferencing mode made of shortlisted candidates only, ठीक है। आपका जो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के द्वारा आपका जो पर्सनल मतलब यहाँ पे इंटरव्यू हो जाएगा। तो ये पूरा यहाँ पे था। आई होप आपको सारी बातें समझ में आ गई होंगी। कोई भी दिक्कत हो प्लीज़ करके कमेंट बॉक्स में ज़रूर करें, या फिर इनके वेबसाइट पे ही सीधा आप विजिट कर सकते हैं, वहाँ पे आपको ज़्यादा ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा। तो मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में, और जो भी एलिजिबल कैंडिडेट्स हैं वो ज़रूर अप्लाई करें, चाहे आप किसी भी मतलब इंस्टीट्यूट से कर रहे हैं, अगर आप रेगुलर से हैं तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में किसी अलग टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।